आज हम बनाने वाले हैं यहाँ पर आलू की भाजी, वो भी गांव के स्टाइल में। बहुत सिंपल रेसिपी है, लेकिन स्वादिष्ट बहुत बहुत यूनिक रेसिपी भी है। इसमें साथ में मैं डालूँगी आलू आलू के साथ तोरी और थोड़े से मटर के दाने। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आज हम बना रहे हैं यहाँ पर आलू की भाजी, जो है स्वाद में डिफरेंट, बिना प्याज और लहसुन के। चलिए बनाते हैं आलू की भाजी। आलू की भाजी बनाने के लिए मैंने तोरी ली है। आलू को हमने पहले दो मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, तो दो लिया था, इनको छिलका हटा लिया। इसको हम कट कर लेते हैं और इसको हम चॉपर में चॉप करेंगे। गांव में इसको सिलबट्टे में कूट लेते हैं और साथ ही में थोड़े से मसाले भी पीस लेते हैं, तो बहुत स्वादिष्ट बनती है इसकी सब्ज़ी। सूखी सब्ज़ी भी बनाते हैं, ग्रेवी वाली भी बनती है। तो आज हम जो है इसकी सूखी सब्ज़ी बना रहे हैं। थोड़ा थोड़ा करके हम इसको चॉप करेंगे बारीक सा। आलू की भाजी बनाने के लिए हमें यहाँ पर आलू बॉयल हुए नहीं चाहिए। बॉयल आलू का इस्तेमाल करेंगे तो उसकी भाजी नहीं बनेगी, उसकी अलग अलग ही ग्रेवीदार सब्जी बनेगी। आलू की भाजी के लिए हमें यहाँ पर कच्चे आलू का इस्तेमाल करना होगा। बहुत टेस्टी लगती है इसकी सब्ज़ी। तो ऐसे हमने इसको चॉप कर लिया है। अब इसी में मैं डालूँगी तोरी। तोरी को मैंने इसका छिलका हल्का सा हटा लिया है। इतना फाइन यहाँ पर जो चाकू से नहीं हो पाता है, तो सिंपल से मैंने जैसे सब्जी के लिए कट कर रखे करते हैं वैसे मैंने कट कर लिया था। अब हम इसको चॉप करेंगे तो ऐसे हमें चॉपर में चाहिए बारीक सा, जैसे प्याज वगैरह कट करते हैं ऐसे इसको भी हम निकाल लेंगे कटोरी में ये। अब यहाँ पर दो रफली कट करके यहाँ पर मिर्च डालेंगे, हरी मिर्ची। तो हमने आज प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं करा है इस सब्ज़ी में, तो यहाँ पर ये स्वाद भी बढ़ाएगा और ग्रेवी को भी बढ़ाएगा। टमाटर टमाटर डालेंगे इसमें और इसको भी हम बारीक से चॉप कर लेंगे। पहले कट कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा करके हम इसको चॉप करेंगे, क्योंकि टमाटर की थोड़ी सी मात्रा ज़्यादा है तो ये इसको एक साथ नहीं चॉप हो पाएगा। ये थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तब ये चॉप हो जाएगा। और इतना बारीक से यहाँ पर चाकू से भी नहीं कट पाता है, तो हम मिक्सर ग्राइंडर जार का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमें इसके लिए बारीक सा पेस्ट नहीं चाहिए, बस कुछ टुकड़ों में चाहिए सारी सब्जियां ऐसी। अब जो बचा हुआ टमाटर है इसको भी हम डाल देंगे और ऐसे इसको भी चॉप कर लेंगे। तो बारीक बारीक ही चॉप हमने करना है सारी सब्जियों को। ऐसे टमाटर से यहाँ पर बहुत स्वाद बढ़ जाता है और यहाँ पर ग्रेवी भी बढ़ जाती है।
अब सारी सब्जियाँ हमने कट कर ली हैं, चलते हैं और करते हैं एक नेक्स्ट तैयारी। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर गैस में मैंने ले ली है कढ़ाई, ये हैवी तले की कढ़ाई है। और यहाँ पर गैस कर देते हैं ऑन। तो सिंपल से हमने वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल करना है। एक से डेढ़ चम्मच का इस्तेमाल किया है यहाँ पर मैंने वेजिटेबल ऑयल। गैस कर देते हैं ऑन। जैसे यहाँ पर तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे जीरा, एक चम्मच के बराबर जीरा डालेंगे। साथ ही में यहाँ पर डालेंगे राई के दाने। राई के दाने बहुत अच्छे स्वादिष्ट लगते हैं यहाँ पर आलू की भाजी के साथ खासकर। तो जैसे मसाले चटकने लगेंगे हम यहाँ पर डालेंगे चॉप किया हुआ बारीक सा अदरक। अदरक का ही इस्तेमाल करेंगे इस सब्जी को या भाजी को कह लीजिएगा, व्रत में भी इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत हेल्थी ऑप्शन है ये। बिना प्याज लहसुन का जल्दी भी बन जाती है। हम इसे ग्रेवीदार भी बना सकते हैं। तो इसको टमाटर भून लेंगे हम पहले अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे आलू। तो आलू का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, जैसे कि आलू बहुत जल्दी काला पड़ जाता है। तो हमने ग्रेट करने के बाद पानी में बिल्कुल भी नहीं डालना है इसको। और साथ ही में डालेंगे तोरी, थोड़े से मटर के दाने। ऐसे इसको अच्छे से पहले भून लेंगे। इसका स्वाद जो होता है बहुत टेस्टी आता है। मसाले डालेंगे कुछ यहाँ पर हल्के हल्के से। तो मैंने सिंपल से वही धनिया पाउडर लिया है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी पाउडर, मिर्च का पाउडर भी नहीं डाला है, नमक डाला है बस हल्का सा सब्जी के अनुसार और स्वाद अनुसार। ऐसी सूखी सब्जी भाजी बनती है आलू की। थोड़ा सा और नमक मुझे लगा थोड़ा कम हो जाएगा तो और नमक का इस्तेमाल किया है। और अच्छे से इसको पहले भुनने देंगे, उसके बाद हम इसमें ढक्कन लगाएंगे और इसको अच्छे से पकने देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रखेंगे क्योंकि टमाटर भी अपना इस यहाँ पर मॉइस्चर छोड़ देता है और आलू भी, तोरी भी सॉफ्ट हो जाती है। तो बहुत हेल्थी ऑप्शन है, बहुत जल्दी बनती है इसकी भाजी। जितने टाइम पे हम आटा गूंथते हैं यानी कि आटा लगाते हैं उतने टाइम पे हमारी भाजी बन के तैयार। कोई झंझट नहीं, बीच में कुछ घुमाना नहीं, बस आप ढक्कन लगा लीजिएगा और थोड़ा गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रख दीजिएगा, अपने आप पकती रहेगी। तो ग्रेवी के साथ भी बहुत अच्छी जाती है, चावल भी हम इसके साथ खा सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है और अपने मॉइस्चर में ये सब्ज़ी बन के तैयार है। बहुत ही अच्छी, बहुत कम तेल का इस्तेमाल भी हुआ है। तो इधर सब्जी बन रही है, इधर मैं पना पराठा भी यहाँ पर सेक लेती हूँ।
सब्जी पक रही थी तभी मैंने यहाँ पर आटा लगा लिया था और यहाँ पर पराठा भी बना रही हूँ मैं, तो साथ में यहाँ पर पराठा बनाऊँगी। और आप चावल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। चावल के लिए यहाँ पर हमें थोड़ी सी ग्रेवी बढ़ानी होगी, तो एज ए साइड डिश के तौर पर भी हम इस रेसिपी को इस्तेमाल कर सकते हो। गांव की रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। सिंपल है लेकिन खाने में बहुत टेस्टी है और बहुत जल्दी बन भी जाते हैं। सुबह नाश्ते में भी बना सकते हैं, दिन में भी बना सकते हैं चावल के साथ, और रात को भी। किसी तरह भी यहाँ पर किसी भी टाइम आप बना सकते हैं इस रेसिपी को। तो बहुत हेल्थी ऑप्शन है व्रत के लिए भी, खास करके एनी टाइम। बहुत स्वादिष्ट सब्जी, गांव की सब्जी है, कुछ अलग है कुछ हटके है। बस इसके लिए हमें बॉयल आलू नहीं चाहिए, कच्चे आलू का इस्तेमाल ही करना होगा। साथ में पराठे और स्वादिष्ट भाजी, आलू की कच्चे आलू की भाजी जल्दी से बन जाते हैं। इसका स्वाद एकदम डिफरेंट होता है। जब समय कम रहता है तो ये आलू की भाजी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी रेसिपी? अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.